पर्पज़ है वो आप लोगों को ये बताना है कि एंट्री टेस्ट की जो स्टडी होती है वो थोड़ी सी डिफरेंट होती है एफएससी की स्टडी से। और कई स्टूडेंट्स को ये लग रहा होता है कि एफएससी की नॉलेज, एफएससी का जितना काम पड़ा हुआ है वो अगर आपका बहुत अच्छा है तो आपका entry test point of view से भी काम बहुत अच्छा है, लेकिन ऐसा नहीं है। एंट्री टेस्ट में कई ऐसी चीज़ें हम लोग डिस्कस करते हैं जो कि एंट्री टेस्ट में नहीं की जाती। तो आज की इस वर्कशॉप में मैं कुछ दो चार टॉपिक्स छोटे मोटे अलग अलग चैप्टर से थोड़े बहुत आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए, आप लोगों को आइडिया देने के लिए डिस्कस करवाऊंगा, जिससे आपको थोड़ा सा आइडिया होगा कि जो काम आप लोग एफएससी लेवल तक करते हैं उसी काम से आपका एंट्री टेस्ट का काम नहीं चल सकता। एंट्री टेस्ट की सेपरेट प्रिपरेशन करना ज़रूरी है। उसकी प्रिपरेशन के बगैर आप लोग एंट्री टेस्ट किसी भी यूनिवर्सिटी का पास नहीं कर सकते, चाहे वो नस्ट हो, चाहे वो जिकी हो, चाहे वो प्यास हो, चाहे वो यूईटी हो। तो हर टेस्ट के लिए आपको सेपरेटली प्रिपरेशन करना ज़रूरी है, क्योंकि चीज़ें वही हैं, टॉपिक्स वही हैं जो एफएससी के अंदर हैं, लेकिन उसके अलावा उनकी ट्रिक्स एंड टेक्निक्स, आपने एक न्यूमेरिकल जो एक काफ़ी लेंथी न्यूमेरिकल है, एक पेज का या दो पेज का, उसको आप इस तरह शॉर्टकट ट्रिक्स से सॉल्व करना है। तो ये सारी चीज़ें हम थोड़ी बहुत चीज़ें इनमें से आज डिस्कस करेंगे। और जनरली एंट्री टेस्ट में यही चीज़ें डिस्कस करवाई जाती हैं कि जो आप लोग लॉन्ग मेथड से सवाल करते हैं, एफएससी मेथड से सवाल करते हैं, वो मेथड्स आपने एंट्री टेस्ट में इस्तेमाल नहीं करने। एंट्री टेस्ट में डिफरेंट मेथड्स इस्तेमाल होते हैं, डिफरेंट टेक्निक्स और डिफरेंट ट्रिक्स इस्तेमाल होती है, जिससे आपका टाइम बचता है। सो जिन लोगों ने, अगर किसी ने कभी पहले एंट्री टेस्ट की प्रिपरेशन की हुई है, उन उन लोगों को इस चीज़ का आइडिया होगा, और जिन लोगों ने नहीं की हुई उनको आइडिया ये हो जाएगा थोड़ा सा कि आप लोगों ने क्या करना होता है और कैसे करना होता है काम एंट्री टेस्ट के अंदर। सो स्टार्ट करते हैं। मैं थोड़ा बहुत पोर्शन डिस्कस, मैंने कुछ ऐसे टॉपिक सेलेक्ट किए हैं करवाने के लिए जो कि जनरली बच्चों को प्रॉब्लम करते हैं। इनमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो वेक्टर्स के हवाले से होता है, वेक्टर्स की एडिशन सब्ट्रैक्शन, उनकी रिजल्टेंट वेक्टर्स का, और फिर नेक्स्ट टॉपिक मैं टॉर्क पे थोड़ी सी बात करूंगा, और फिर मैं फोर्स एंड मोशन के कुछ चैप्टर्स के कुछ टॉपिक में, जिस तरह प्रोजेक्टाइल मोशन, <clears throat> इस लेवल के कुछ टॉपिक्स जो है वो डिस्कशन करूंगा। ठीक है। आ, जी आवाज़ मेरी सबको आ रही है, स्क्रीन वगैरह आ रही है, कोई इशू तो नहीं है किसी को? सो स्टार्ट करते हैं हम लोग। सो सबसे पहले मैं आपको addition of and subtraction of vectors के बारे में बताऊंगा। सो जैसा कि ये सबको पता है कि एडिशन और सब्ट्रैक्शन दोनों ही by head to tail rule होती है। ठीक है, लाइक ए प्लस बी दो वेक्टर्स हैं, आपने उसको ऐड करना है। तो अगर आपके पास एक वेक्टर ये ए है और एक वेक्टर ये बी है। तो head to tail rule add करने का क्या तरीका है कि आपने बी वेक्टर को उठाना है, सेकंड वेक्टर को उठाना है, फर्स्ट वेक्टर की टेल के साथ लगा देना है, और जो रिजल्टेंट होगा वो होगा फर्स्ट की टेल से लास्ट के हेड तक। ठीक है, ये आपके पास वेक्टर आ गया resultant which is A plus B. तो हम लोग सिंपली एडिशन जो है वो इस तरह से करते हैं। लेकिन अगर हम सब्ट्रैक्शन की बात करें तो सब्ट्रैक्शन भी बेसिकली एडिशन ही होती है। कैसे एडिशन हो, बी करना है प्लस इंटू माइनस बी करना है, मतलब आपने ए, जब भी आप लोगों ने सब्ट्रैक्शन ए वेक्टर, हमारे पास ए वेक्टर था और बी वेक्टर था, तो अब हमने ए को बी को ऐड करने का क्या तरीका इस तरह से होगा, सिर्फ अब हम इस माइनस बी को उठाएंगे और माइनस बी को ए की टेल के साथ कनेक्ट कर देंगे, और जो जो रिजल्टेंट होगा वो होगा फर्स्ट की टेल से लास्ट के हेड तक। तो ये हमारे पास resultant vector A minus B निकल आएगा। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है जब भी आप एडिशन या सब्ट्रैक्शन करते हैं। तो एडिशन या सब्ट्रैक्शन दोनों ही जो है वो हेड टू टेल रूल से ही होती है, लेकिन सिर्फ फर्क ये है कि सब्ट्रैक्शन के अंदर आप जो सेकंड वेक्टर है उसकी डायरेक्शन रिवर्स करके इसको ऐड करेंगे। ठीक है, ये वाला कॉन्सेप्ट जो है वो एक्सेलरेशन के कॉन्सेप्ट में इस्तेमाल होता है। मैं आगे जाके एक सवाल शेयर भी करूंगा उससे रिलेटेड। अच्छा, सो नॉर्मली जो अगर हम यहाँ मैं लाइन लगा देता हूँ, नॉर्मली अगर हम बात करें एडिशन की, तो एडिशन के अंदर जो रिजल्टेंट वेक्टर है उसका मैग्नीट्यूड निकालने का क्या तरीका होता है? This is for addition and this is for subtraction. Normally resultant जो है दो वेक्टर्स का हम लोग किस तरह निकालते हैं? Resultant is equal to A square plus B square plus two A B into cos of theta under root. अगर कोई पंजाब बोर्ड की बुक बोर्ड का स्टूडेंट यहाँ बैठा हुआ है तो पंजाब बोर्ड में ये रिजल्टेंट का फॉर्मूला कहीं पे भी डिस्कस नहीं हुआ। ठीक है, यहाँ पर कहीं पे भी डिस्कशन ये नहीं हुई इस फॉर्मूला की, इसीलिए बता रहा हूँ मैं ताकि आपको पता लग जाए कि ये फॉर्मूला आप लोग एफएससी में, पंजाब बोर्ड वाले किसी भी जगह एफएससी में नहीं डिस्कस करते। अब यहाँ पर ए जो है वो एम्पलीट्यूड होगा आ, इसका ए वेक्टर का, सॉरी मैग्नीट्यूड होगा ए वेक्टर का, बी जो है वो मैग्नीट्यूड होगा बी वेक्टर का, और जो थीटा है यहाँ पर, theta is basically angle between A and B. अच्छा, अब ए और बी का एंगल कौन सा होता है, ये जरा सी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको समझे जरा। uh, मैं एक टॉपिक खत्म करने के बाद क्वेश्चंस लूंगा जरा काइंडली। अच्छा, सो ए और बी के दरमियान का एंगल कौन सा होता है, इसमें uh, जो है वो नॉर्मली एंगल जो है ए और बी के दरमियान का दो वेक्टर्स के दरमियान एंगल होता है। तो क्या ये वेक्टर के दरमियान का एंगल जो है वो हम निकालने का तरीका क्या है कि दोनों वेक्टर्स की या तो आप टेल ज्वाइन करें या दोनों वेक्टर्स के हेड्स ज्वाइन करें, ठीक है, या दोनों वेक्टर्स के टेल ज्वाइन करें या दोनों वेक्टर्स के हेड ज्वाइन करें, ठीक है, दोनों के टेल ज्वाइन करें या हेड, उनके दरमियान का एंगल दो वेक्टर्स के दरमियान का एंगल होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसमें बच्चे अक्सर गलती करते हैं। लाइक ज़्यादातर स्टूडेंट ये वाला एंगल बना लेते हैं कि ये ए और बी के दरमियान का एंगल है, जबकि वो गलत होगा। ए और बी के दरमियान का एंगल एक दोनों वेक्टर्स की हेड्स के दरमियान में या दोनों वेक्टर्स के टेल्स के दरमियान में होगा। तो अगर हम एक वेक्टर ए लें और इसको इस तरह आगे इंक्रीज करवा दें और यहाँ पर ये वेक्टर जो है थीटा, ये वेक्टर, ये ए और बी के दरमियान का वेक्टर होना चाहिए, दोनों के टेल्स के दरमियान में या दोनों के हेड के दरमियान में। तो ये चीज़ का बस ख्याल रखना आप लोगों ने कि ए और बी के दरमियान का जो एंगल है वो दोनों वेक्टर्स की या तो टेल के दरमियान में होता है या फिर हेड के दरमियान में होता है, ठीक है जी। अ, इसी तरह अगर हम लोग बात करें, अ, इसकी सब्ट्रैक्शन की, तो सब्ट्रैक्शन के लिए क्या है? सब्ट्रैक्शन के लिए जहां पर जो फॉर्मूला होता है रिजल्टेंट का वो सेम इसी तरह का फॉर्मूला होता है, लेकिन सिर्फ एक छोटा सा डिफरेंस आता है। वो डिफरेंस ये आता है कि यहाँ पर प्लस की जगह माइनस का साइन आ जाता है, सिर्फ ये थोड़ा सा डिफरेंस आता है। A square plus B square minus two A B into cos of theta, ये हमारे पास इसकी सब्ट्रैक्शन के लिए जो है वो फॉर्मूला होता है। अच्छा, अब यहाँ पर एक और चीज, जस्ट अ मिनट, एक थोड़ा सा डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहा है, मैं उसको जरा रिमूव कर दूं। ओके, सो यहाँ पर एक और चीज इंपॉर्टेंट याद रखें कि अगर दो वेक्टर्स के दरमियान में एंगल जीरो डिग्रीज हो, अगर दो वेक्टर्स के दरमियान में एंगल 90 डिग्रीज हो, और अगर दो वेक्टर्स के दरमियान में एंगल 180 डिग्रीज हो, एडिशन के लिए अगर हम बात करें तो अगर जीरो पुट करेंगे तो हमारे पास फॉर्मूला बन जाएगा A square plus B square plus two A B, cos zero one हो जाएगा, तो वो ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा। तो resultant simply A plus B के इक्वल आ जाएगा। सिंपली क्या आ जाएगा हमारे पास, ए प्लस बी के इक्वल आ जाएगा। और अगर हम लोग बात करें 90 के लिए तो कोस 90 इज जीरो, तो रिजल्टेंट का formula A square plus B square under root के इक्वल निकल आएगा। तो दो वेक्टर्स में अगर एंगल 90 है तो आप ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे, और अगर दो एंगल के दरमियान में एंगल इज 180 डिग्रीज तो यहाँ पर आप लोग कोस 180 जब पुट करेंगे तो वो बन जाएगा A square plus B square minus two A B, क्योंकि कोस 180 माइनस वन होता है तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा, ए माइनस बी बन जाएगा। तो यहाँ पर रिजल्टेंट जो है वो ए माइनस बी बन जाएगा। ओके, तो ये तीनों रिजल्ट आप लोगों ने याद रखने हैं कि अगर एंगल जीरो डिग्रीज है तो दो वेक्टर्स के दरमियान में एडिशन का रिजल्ट आप सिंपली ऐड करके भी निकाल सकते हैं। मतलब अगर दो वेक्टर्स आपस में पैरेलल है, उनका रिजल्टेंट निकालना है तो आप दोनों वेक्टर्स के मैग्नीट्यूड को सिंपली जो है वो ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर इस केस में रिजल्टेंट विल बी मैक्सिमम, इस केस में resultant will be maximum and इस केस में रिजल्टेंट विल बी मिनिमम। तो ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है एमसीक्यू वगैरह में कि दो वेक्टर्स में दो वेक्टर्स का एडिशन अगर हम करें तो उस केस में किस वक्त उनका रिजल्टेंट मैक्सिमम होगा। तो जब वो पैरेलल होंगे तो उनका रिजल्टेंट मैक्सिमम होगा, जब वो एंटी पैरेलल होंगे तो उनका रिजल्टेंट मिनिमम होगा। सेम केस अगर हम लोग इसके लिए बात करें, सब्ट्रैक्शन के लिए, मैं सब्ट्रैक्शन भी साथ साथ डिस्कस करूं, सब्ट्रैक्शन के लिए बात करें तो वहां पर उल्टा केस हो जाएगा। वहां पर अगर हम जीरो एंगल पुट करेंगे, जीरो एंगल पुट करेंगे तो कोस जीरो वन हो जाएगा, तो यहाँ पर एक हमारे पास सब्ट्रैक्शन का साइन आ जाएगा। और अगर हम यहाँ पर 180 पुट करेंगे तो यहाँ पर पॉजिटिव का साइन आ जाएगा। सो ये एंगल हम बता सकते हैं कि अगर दो वेक्टर्स की सब्ट्रैक्शन की बात करें तो उस केस में, उस केस में जब दो वेक्टर्स पैरेलल होंगे तो वो उनके सब्ट्रैक्शन मैक्सिमम होगा, जब वो एंटी पैरेलल होंगे तो उनकी सब्ट्रैक्शन मिनिमम होगी। अच्छा, सो मैं यहाँ तक जो बात मैंने बोली है रिजल्टेंट के लिए, मैं उसको जरा एक बार रिपीट करूँ, जरा सारे ध्यान से सुन लीजिएगा। रिजल्टेंट का फॉर्मूला होता है A square plus B square plus two A B cos theta for addition of the subtraction and A square plus B square minus two A B cos theta for subtraction of the two vectors. अब अगर हम लोग बात करें कि दो वेक्टर्स के दरमियान में एंगल जीरो है तो कोस जीरो एडिशन के लिए अगर बात करें तो रिजल्टेंट का फॉर्मूला है A square plus B square plus two A B cos zero. अगर दो पैरेलल वेक्टर्स होंगे कोस जीरो वन हो जाएगा, तो हमारे पास A square plus B square plus two A B बन जाएगा, जो कि बन जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, उसका under root, square under root से कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा ए प्लस बी। इसी तरह अगर हम लोग 180 सेम केस में अगर 180 पुट करके देखेंगे तो वो ए माइनस बी निकल आएगा। तो ये दो चीजें मैंने बताई। और अगर सब्ट्रैक्शन की बात करेंगे तो सब्ट्रैक्शन में जब यहाँ पर इस जगह पर थीटा की जगह हम लोग 180 लगाएंगे तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा और A square plus B square plus two A B आ जाएगा। तो दो वेक्टर्स का सब्ट्रैक्शन की अगर हम बात करें तो सब्ट्रैक्शन के लिए दो वेक्टर्स का रिजल्टेंट मैक्सिमम तब होगा जब दोनों वेक्टर्स एंटी पैरेलल होंगे, और एडिशन के लिए तब होगा जब वो पैरेलल होंगे। तो ये रिजल्ट आप लोगों को याद होने चाहिए। अब इसी तरह के एक सवाल पूछे जाते हैं, मैं एक सवाल लिख रहा हूं, आप लोग कोशिश करेगा इसका आंसर करने का।
What can be the resultant of two vectors whose magnitude is 3 and 4? Option है जी आपके पास 5, 10, 5 नहीं मैं बताता, मैं 2 कर लेना, चले। नेक्स्ट ऑप्शन है 1 एंड 12। जी अब देखिए जरा यहाँ पर क्या है, यहाँ पे आ, मैं क्वेश्चन ले लूँ अभी, चले मैं क्वेश्चन पहले ले लेता हूँ। जी अली आप बोले कि आप क्वेश्चन लेना बदलना चाह रहे हैं आप।
डीके बॉस डीके बॉस वाले गाने में तुम लंबा नाच करते हो और उसे मीनिंगफुल रोल कहते हो। वो मीनिंगफुल नहीं, वो डबल मीनिंगफुल रोल था। शर्म नहीं आई तुझे?
ठीक है, मैं आपको भी रिमूव कर लेता हूँ जरा। काइंडली अगर, अ, अनसीरियस बिहेवियर, अ, रखना है तो फ़ायदा कोई नहीं है सेशन करने का। अ, सर नौशन मैन अगर हैं तो काइंडली अगर ये ऐसे आंसर, अ, नॉन सीरियस बिहेवियर होगा तो फिर फ़ायदा नहीं है ऐसा सेशन कंटिन्यू करने का। जी हाँ जी, 5 आंसर बोल रहे हैं कई लोग, कहीं एक बच्चे ने 5 बोला। आप लोग चैट में आंसर करें, मैं अनम्यूट नहीं करूँगा किसी को। जी, अ, अ, 5 आंसर, इसका आंसर बताएं जी ज़रा। अब देखिए यहाँ पर दो, अ, आपको जो है वो, अ, फोर्सेस बता दिए, वेक्टर बता दिए, एक का मैग्नीट्यूड 3 है, एक का मैग्नीट्यूड 4 है, एक का मैग्नीट्यूड 3 है, एक का मैग्नीट्यूड 4 है, लेकिन इनके दरमियान का एंगल नहीं बताया। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। रिजल्टेंट निकालने के लिए मैंने आपको बताया फॉर्मूला होगा A square plus B square plus two A B cos theta. तो अगर यहाँ पर एंगल गिवन नहीं है तो फिर इस सवाल को कैसे सॉल्व करें? इस सवाल के लिए आंसर निकालने का तरीका क्या होगा? देखें दो वेक्टर्स का रिजल्टेंट का मैक्सिमम रिजल्ट कब आता है? जब दो वेक्टर्स को हम लोग ऐड करते हैं। तो ऐड करने का मतलब है दोनों को ऐड किया थ्री प्लस फोर, तो मैक्सिमम रिजल्ट इन दोनों वेक्टर्स से 7 आ सकता है। और मिनिमम रिजल्ट कब आ सकता है इन दोनों वेक्टर से? जब हम इन दोनों वेक्टर्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे। ऑब्वियसली मैग्नीट्यूड की बात करें तो हम लोग नेगेटिव साइन को इग्नोर कर देंगे तो 1 आ जाएगा। तो अगर आपके पास दो वेक्टर्स गिवन है और उनके दरमियान का एंगल हमें नहीं पता तो हमने उसका रिजल्टेंट किस तरह निकालना है कि हम उसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालेंगे विच इज़ सेवन, और मिनिमम वैल्यू निकालेंगे विच इज़ वन। अब हमारा आंसर इसी के दरमियान में लाई करना चाहिए। वन से लेकर सेवन तक कुछ भी आंसर हमारा हो सकता है, क्योंकि सेवन इसकी मैक्सिमम लिमिट है एंड वन इसकी मिनिमम लिमिट है। तो आंसर हमारा वन से सेवन तक हो सकता है और वन से सेवन तक यहाँ पर सिर्फ एक ही ऑप्शन है विच इज़ टू, तो टू हमारा यहाँ पे राइट ऑप्शन बनेगा। ओके, सो इसके बाद हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। हम नेक्स्ट मैं थोड़ा सा टॉर्क के बारे में डिस्कशन करूंगा। टॉर्क क्या होता है देखिए जरा, अगर आपके पास, अ, मैं रिपीट कर देता हूँ अगर किसी ने पूछा दोबारा। देखें, अगर आपके, मैंने बताया कि दो वेक्टर्स के दरमियान में जो रिजल्टेंट का फॉर्मूला है वो है A square plus B square plus two A B cos theta. अब A square plus B square plus two A B cos theta से आप लोग रिजल्टेंट निकालते हैं। अब इस सवाल में मैंने ए भी बता दिया, बी भी बता दिया, लेकिन उनके दरमियान का एंगल नहीं बताया। तो अगर ऐसे सवाल जो कि जनरली आते हैं किसी ना किसी यूनिवर्सिटी के टेस्ट में जनरली पूछे जाते हैं, तो अगर ऐसे सवाल आ जाए जिसमें दो वेक्टर्स के दरमियान का एंगल ना बताया हो और रिजल्टेंट पूछ लिया हो, तो आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने उन दोनों वेक्टर्स को पहले ऐड करना है, क्योंकि ऐड करने से आपको मैक्सिमम रिजल्टेंट मिलता है। फिर आपने उन दोनों को सब्ट्रैक्ट करना है, वहां से आपको मिनिमम रिजल्टेंट मिलता है कि दो वेक्टर्स के दरमियान में मैक्सिमम कितना एंगल बन सकता है और मिनिमम कितना एंगल बन सकता है। आपने मैक्सिमम और मिनिमम रिजल्टेंट निकालना है और उसके दरमियान में आपका कोई आंसर होना चाहिए। तो उसके दरमियान में अगर आप ऑप्शन देखें तो एक ही ऑप्शन है जो वन से लेकर सेवन तक के दरमियान में, विच इज टू। तो टू हमारी प्रॉब्लम होती है, अ, उसमें सबसे अ, बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है टॉर्क के लिए? टॉर्क का फॉर्मूला जनरली यूज होता है आर एफ साइन थीटा। और अगर मैं कहूं कि ये जो आर एफ साइन थीटा है, ये फॉर्मूला हमेशा इस्तेमाल नहीं होता, ये फॉर्मूला जो है वो हमेशा इस्तेमाल नहीं होता। आर एफ कोस थीटा भी हो सकता है। तो एफएससी के अंदर आप लोग सिर्फ आर एफ साइन थीटा का फॉर्मूला ही डिस्कशन करते हैं, लेकिन जैसा कि मैं बता रहा हूं कि आर एफ कोस थीटा वाला फॉर्मूला भी इस्तेमाल हो सकता है डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन। अब क्या सिचुएशन होगी इसको देखते हैं जरा। लेट से हमारे पास एक मीटर रोड है, ये लेट से एक रोड है, इसकी लेंथ इज आर और यहां पर वो पिवटेड है, ये पिवट पॉइंट है और इस पे इस डायरेक्शन पे फोर्स लग रही है एफ, और आपको ये एंगल गिवन है थीटा, ठीक है। और आपसे कहा जाए कि इसका टॉर्क फाइंड आउट करना है, इसका टॉर्क क्या होगा। इसका टॉर्क अगर आपने फाइंड आउट करना है तो टॉर्क किस तरह फाइंड आउट करेंगे टॉर्क फाइंड आउट करने का क्या तरीका होता है कि आप लोग फोर्स को उसके कंपोनेंट्स में डिस्पर्स कर दें। तो अगर मैं फोर्स को दो कंपोनेंट्स में डिस्पर्स करूँ तो एक कंपोनेंट ये बनेगा, एक कंपोनेंट ये। थीटा के ऑपोजिट हमेशा साइन कंपोनेंट होता है, ये चीज़ आपने हमेशा याद रखनी है। और थीटा के साथ हमेशा कोस थीटा होता है, ये भी चीज़ याद रखनी है। अब जब भी आप लोग क्रॉस प्रोडक्ट लेते हैं, जब भी आप लोग क्रॉस प्रोडक्ट लेते हैं तो आप जिस भी वेक्टर को कंपोनेंट्स में डिवाइड करते हैं, दूसरे वेक्टर का उस परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट हमेशा इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर टॉर्क का क्या फॉर्मूला होगा? आर इंटू कौन सा कंपोनेंट, आर कोस थीटा इस पोजीशन वेक्टर के पैरेलल है या आर साइन थीटा इसके पैरेलल है। हमने परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट चाहिए। तो अगर आप नोटिस करें तो आर वेक्टर के F sine theta is parallel and F cos theta is perpendicular. तो यहाँ पर एफ कोस थीटा वाला कंपोनेंट इस्तेमाल होगा। तो यहाँ पर टॉर्क का formula R F cos theta बन जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि R F cos theta भी फॉर्मूला टॉर्क के लिए हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ से टॉर्क ड्यू टू कपल, इसमें से काफी ज्यादा क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं टॉर्क ड्यू टू कपल से रिलेटेड। टॉर्क ड्यू टू कपल क्या होता है कि जब जी आ, कोई मुझे बताएगा टॉर्क ड्यू टू कपल क्या होता है? आप में से कोई बताएगा मुझे टॉर्क ड्यू टू कपल क्या होता है? टॉर्क ड्यू टू कपल और सिंपल टॉर्क में थोड़ा सा फर्क होता है। टॉर्क ड्यू टू कपल और टॉर्क सिंपल टॉर्क में फर्क ये होता है। हाँ जी, वेरी गुड, ये किसी ने बोला है, आई थिंक अब नाम ऊपर चला गया। सो uh, सही बोला किसी ने कि दो ऑपोजिट फोर्सेस की वजह से जो टॉर्क लगता है उसको टॉर्क ड्यू टू कपल कहते हैं। सिंपल टॉर्क में एक सिंगल फोर्स लग रही होती है, टॉर्क ड्यू टू कपल में थोड़ा सा डिफरेंस ये होता है कि यहाँ पर दो फोर्सेस लग रही होती है। तो लेट्स से अगर एक मीटर रोड है, इसके इस तरफ एक फोर्स लग रही है टेन न्यूटन की और इस तरफ एक फोर्स लग रही है टेन न्यूटन की, और आपसे इसका टॉर्क पूछ लिया जाए, टॉर्क पूछने का मतलब है टॉर्क ड्यू टू कपल ही पूछ लिया जाए। अब मैंने बोला कि ये मीटर रोड है, मीटर रोड का मतलब है कि इसकी लेंथ वन मीटर है। तो अब इसको सॉल्व करने में काफी बच्चों को प्रॉब्लम होती है कि इनको सॉल्व किस तरह करें। ये तो मैंने एक बड़ी आसान सी एग्जांपल ले ली है। अगर मैं एग्जांपल कुछ इस तरह से कर लूँ, लेट्स से ये आपके पास एक रोड है which is inclined at an angle of sixty degrees, जिसपे एक साइड पे फोर्स लग रही है इस तरफ टेन न्यूटन की और एक इस तरफ लग रही है टेन न्यूटन की, और ये एक मीटर रोड है, वन मीटर मीटर रोड है। आपसे इसका टॉर्क पूछ लिया जाए, टॉर्क किस तरह निकालेंगे जी। सो टॉर्क निकालने का क्या तरीका होगा? अब देखिए ऐसे सवालों में टॉर्क ड्यू टू कपल निकालने के लिए काफी अलग अलग टेक्निक्स हैं, इनको इसको कंप्लीटली सॉल्व करेंगे तो काफी मुश्किल काम हो जाता है। तो इसका आसान तरीका मैं आपको एक, इसका एक शॉर्टकट है जो कि आपने एफएससी वगैरह में कहीं पे नहीं पढ़ा होगा। वो क्या है? Single force into perpendicular distance between forces. ठीक है, single force into perpendicular distance between forces. ये एक छोटा सा ट्रिक है, छोटा सा ट्रिक है जिसकी हेल्प से हम लोग torque due to couple find out कर सकते हैं। अदरवाइज ये काफी मुश्किल कॉन्सेप्ट बन जाएगा इसको सॉल्व करना अगर हम एफएससी के मेथड से करें। अब सिंगल फोर्स कितनी है? 10। सिंगल फोर्स इज 10। अब इनके दरमियान का, फोर्सेस के दरमियान का परपेंडिकुलर डिस्टेंस किस तरह निकालेंगे? फोर्सेस के दरमियान का परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालने का क्या तरीका होता है? देखिए, आप क्या करें, दोनों line of action of forces को इनहेंस कर दें। Line of action of forces को अगर मैं इनहेंस करूं तो फिर हमारे पास कुछ इस तरह की फॉर्मेशन बनेगी। मैं ये line of action of forces को इनहेंस करूं, ये line of action of forces को इनहेंस करती है। अब आप इनके दरमियान का परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकाल सकते हैं। कितना होगा इनके दरमियान का परपेंडिकुलर डिस्टेंस? ये दोनों फोर्सेस के दरमियान का परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये बना है जो मैंने ग्रीन से शो किया है। ये हमारे पास इनके दरमियान का परपेंडिकुलर डिस्टेंस बन रहा है। अब अगर मैं वन मीटर की लेंथ को, वन मीटर की लेंथ को डिवाइड कर दूं इनटू इट्स कंपोनेंट, तो एक कंपोनेंट इसका ये बनेगा, सिक्सटी डिग्री के ऑपोजिट हमेशा साइन कंपोनेंट होता है, तो यह आ जाएगा वन साइन सिक्सटी और ये बन जाएगा वन कोस सिक्सटी। तो मैंने जो फॉर्मूला बताया उसके according single force into perpendicular distance between them, perpendicular distance between them किससे निकालेंगे? वन कोस सिक्सटी, जिसका मैंने बताया कि हमने फॉर्मूला में देखा कि ये वाला एंगल साइड कोस सिक्सटी बन रही है, तो टॉर्क का फॉर्मूला क्या आ गया? Ten into cos sixty is one by two, तो फाइव न्यूटन मीटर। तो एक लंबी चौड़ी प्रॉब्लम जो कि ऑलमोस्ट, अ, सॉल्व करते हुए अगर कंप्लीटली सॉल्व करें तो इसमें काफ़ी मुश्किल आ जाती है। तो इसको हमने with in two step solve कर लिया। तो ये जो पाँच सात मिनट में सॉल्व होने वाला सवाल था, इसको हमने विद इन वन मिनट के अंदर सॉल्व कर लिया। कोस वाला पॉइंट मैं दोबारा समझाता हूँ, तो सुन ले जरा, देखें जरा जी, ये आपके पास वन मीटर का रोड है, मैं दोबारा डायग्राम बना रहा हूँ, दोबारा सुन लें। ये इंक्लाइंडेड है एट सिक्सटी डिग्रीज, एक फोर्स लग रही है इस तरफ टेन न्यूटन की, एक फोर्स लग रही है नीचे की तरफ टेन न्यूटन की। अब हमें चाहिए फोर्सेस के दरमियान का परपेंडिकुलर डिस्टेंस। मैंने आपको बताया टॉर्क का फॉर्मूला, वो मैंने ग्रीन से लिखा हुआ है, single force into perpendicular distance between the forces. तो सिंगल फोर्स इज टेन। अब perpendicular distance between the force किस तरह निकालेंगे? फोर्सेस के दरमियान का परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगा ये येलो मार्क जो मैं लाइन शो कर रहा हूँ। देखें, ये एक ऐसी येलो लाइन जो मैंने मार्क की है, ये ऐसी, अ, अ, लाइन है जो दोनों फोर्सेस पे परपेंडिकुलर बन रही है, तो इसको परपेंडिकुलर डिस्टेंस कहेंगे। अब ये येलो वाला डिस्टेंस निकालें किस तरह? अगर आप नोटिस करें तो ये वन मीटर है और ये थीटा, थीटा के ऑपोजिट वन मीटर का साइन कंपोनेंट बनेगा, तो थीटा के ऑपोजिट ये बन जाएगा वन साइन सिक्सटी, और थीटा के साथ हमेशा हाइपोटेन्यूज का कोस कंपोनेंट बनता है, तो ये नीचे वाला बन जाएगा वन कोस सिक्सटी। तो ये जो लाइन हमने मार्क की थी, ये वाली जो लाइन थी जो हमें परपेंडिकुलर डिस्टेंस दे रही थी, वो थी वन कोस सिक्सटी। ये आ जाएगा ten into one by two, आपके पास फाइव न्यूटन मीटर आंसर निकल आएगा। इसी तरह की मैं एक और भी प्रैक्टिस करवाता हूँ ताकि आप लोगों को थोड़ी सी इस बात की क्लैरिटी और हो जाए। लाइक अगर आपके पास एक मीटर रोड, मीटर रोड का मतलब वन मीटर लेंथ ही है, आप लोग खुद से सॉल्व करेगा इसको, खुद से सॉल्व करें इसको सारे, अ, कोशिश करेगा ज़रा सारे सॉल्व करने की। टेन न्यूटन इस तरफ फोर्स लग रही है एंड टेन न्यूटन इस तरफ फोर्स लग रही है, और ये इंक्लाइंड है at an angle of thirty degrees. आपसे पूछा जाए इसका टॉर्क बताएं, तो आपने इसका टॉर्क फाइंड आउट करना है। जी निकालें जी जरा इसका टॉर्क निकालें जी सारे। मीटर रोड है ये जी, इसकी लेंथ इज वन मीटर, चलो मैं लिख देता हूँ। हाँ जी, इसका टॉर्क निकालें जी, कोशिश करें। देखिए ये किसी ने पूछा है कि सिंगल फोर्स का क्या मतलब है। अच्छा सवाल पूछा है कि अगर एक साइड पे टेन न्यूटन की फोर्स लग रही है, एक साइड पे ट्वेंटी न्यूटन की फोर्स लग रही है, तो ऐसा होगा ही नहीं। कपल के लिए दो इक्वल और ऑपोजिट फोर्सेस लगना जरूरी है, ठीक है, दो इक्वल और ऑपोजिट फोर्सेस लगना जरूरी है। किसी ने सवाल पूछा है कि अगर एक तरफ टेन न्यूटन और एक तरफ ट्वेंटी न्यूटन फोर्स लग रही है, फिर हम किस तरह निकालेंगे, तो ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि इसके लिए हमें जो है वो इक्वल और ऑपोजिट फोर्सेस लगना जरूरी है। अच्छा हाँ जी, ठीक किया, काफी बच्चों ने सही आंसर दिया इसका। टॉर्क का फॉर्मूला मैंने आपको बताया, single force into perpendicular distance between them. तो सिंगल फोर्स यहाँ पर टेन न्यूटन है, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालने के लिए मैंने आपको कहा कि आप line of action of force को एनहांस कर दें। तो line of action of force को एनहांस किया, तो अगर आप नोटिस करें जो मैं ग्रीन से मार्क करूं ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है। अब थीटा के ऑपोजिट वन मीटर का साइन कंपोनेंट होगा, तो ये वाली जो लेंथ है ये वन साइन थर्टी है, तो one into sine thirty, sine thirty जो है वो वन बाय टू होगा, तो यहाँ पर टॉर्क फाइव न्यूटन मीटर ही निकल आएगा। ठीक है, तो अगर एंगल डिफरेंट है तो उसके लिए आप लोग डिफरेंट एंगल के लिए फाइंड आउट कर सकते हैं। जी इसके बाद एक और मैं ओके, सो एक हम लोग एग्जांपल ले रहे हैं, ये थर्टी डिग्री पे इंक्लाइंड है और वन मीटर का ही रोड है। इसका भी टॉर्क निकालने की कोशिश करें जरा। कोस साइन में चेंज नहीं हुआ, आपने सिंपली ये देखना है कि परपेंडिकुलर डिस्टेंस कौन सा है। परपेंडिकुलर डिस्टेंस के अकॉर्डिंगली आपने जो है वो यूज करना है। अब ये वाला जो सवाल दिया है इसको जरा सॉल्व करने की कोशिश करें जरा सारे। एट पॉइंट सिक्स किसी ने आंसर बताया, टेन, ठीक है, गुड। जी, जिनका आंसर टेन है उनका आंसर राइट है। देखिए अगर हम इस line of action of force को एनहेंस करें, तो ये line of action of force को एनहेंस करें तो दोनों फोर्सेस के दरमियान में जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो बेसिकली वन मीटर ही है। तो जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया था कि single force into perpendicular distance between them, तो सिंगल फोर्स इज टेन और उनके दरमियान का परपेंडिकुलर डिस्टेंस वन ही है। ना यहाँ पर कोस आएगा ना यहाँ पर साइन आएगा, तो आंसर यहाँ पर टेन न्यूटन मीटर ही होगा। तो टेन न्यूटन मीटर ही यहाँ पर इसका आंसर बनेगा। सो, अ, यहाँ तक कोई सवाल अभी, अब मैं आप लोगों के क्वेश्चंस ले रहा हूँ, जरा एक एक करके सवाल पूछेगा, सारे एक साथ ना पूछेगा। ओके, साइन और कोस का कैसे पता लगता है, कौन सा फॉर्मूला में इस्तेमाल करना है, अ, मैं इसके बारे में एक चीज़ बता रहा हूँ, जरा सुन लें चुप करके सारे जरा। साइन और कोस का आप लोगों के काम ही आ जाएगी बात ये। देखिए, क्रॉस प्रोडक्ट में ना, क्रॉस प्रोडक्ट जब भी आप लोगों ने क्रॉस प्रोडक्ट लेना, लाइक टॉर्क में लेते हैं आप क्रॉस प्रोडक्ट, और किसी भी जगह पर क्रॉस प्रोडक्ट जब लेते हैं तो आप लोगों ने क्या करना होता है, दो वेक्टर्स है ना, लेट्स से एक वेक्टर ये ए है, एक वेक्टर ये बी है, ठीक है। आपने बी को अगर कंपोनेंट्स में डिवाइड करूँ मैं बी को, तो बी का एक कंपोनेंट ये बनेगा, एक कंपोनेंट ये बनेगा, ठीक है। ये अगर एंगल उसका थीटा है, एक कंपोनेंट ये, एक कंपोनेंट ये, ठीक है। अगर ये एंगल थीटा पे पड़ा हुआ है तो बी वेक्टर का जो मैं ज़रा डायग्राम थोड़ी सी इन्हेंस कर देता हूँ, ज़्यादा ज़्यादा क्लियर हो जाए आप लोगों को। जी लेट्स से आपने ए क्रॉस बी निकालना है, एक वेक्टर ये है ए, एक वेक्टर ये है बी, आपने A cross B find out करना है। जो बी वेक्टर है वो एट एंगल थीटा पड़ा हुआ है। अब आपने क्या करना है, अगर बी को आप कंपोनेंट्स में डिवाइड करें तो एक कंपोनेंट ये बनेगा, एक कंपोनेंट ये। थीटा के ऑपोजिट हमेशा साइन कंपोनेंट होता है, तो यहाँ पर बी साइन थीटा होगा ये वाला कंपोनेंट, और ये होगा बी कॉस थीटा। अब क्रॉस प्रोडक्ट में आपने क्या करना है, ए क्रॉस बी अगर आपने निकालना है तो आपने क्या करना है, ए वेक्टर और दूसरा वेक्टर जिसको कंपोनेंट्स में डिवाइड कर रहे हैं उसका वो वाला कंपोनेंट लेना है जो पहले वेक्टर पे परपेंडिकुलर है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि B sine theta, B sine theta जो है वो परपेंडिकुलर है ऑन ए वेक्टर, तो यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट में बी साइन थीटा आ जाएगा। ठीक है, इसी तरह अगर आप लोगों के पास फॉर्मेशन को चेंज कर दूं मैं थोड़ी सी, ये ए है, ये बी वेक्टर है, अब एंगल आपको यहां से बना दिया, एंगल आपको ये थीटा बना दिया, ये बी वेक्टर एंगल ये थीटा बना दिया। अब बी वेक्टर को अगर मैं कंपोनेंट्स में डिस्पर्स करूं तो एक कंपोनेंट ये, एक कंपोनेंट ये, थीटा के अपोजिट हमेशा साइन कंपोनेंट होगा, तो ये ए साइन थीटा होगा और ये ए कोस थीटा होगा। अब यहाँ पर अगर आपने ए क्रॉस बी निकालना है वो कैसे निकालेंगे, ए वेक्टर और बी को कौन से कंपोनेंट में, कौन सा कंपोनेंट इस्तेमाल करेंगे बी का जो कि ए पे परपेंडिकुलर होगा। तो अगर आप नोटिस करें तो यहाँ पर बी कोस थीटा वाला जो कंपोनेंट है वो ए के परपेंडिकुलर है, तो यहाँ पर बी कोस थीटा का आंसर निकल आएगा। तो क्रॉस प्रोडक्ट में जरूरी नहीं है कि हमेशा साइन आए या जरूरी नहीं है कि हमेशा कोस आए, जरूरी नहीं कि हमेशा साइन आए या जरूरी नहीं है हमेशा कोस आए, वो डिपेंड करता है कि आपका जो कंपोनेंट है कौन सा कंपोनेंट दूसरे वेक्टर पे परपेंडिकुलर होगा। जी हीरा, आपका क्या क्वेश्चन है बताएं जरा जी। एक क्वेश्चन का आंसर कर रहा हूँ तो दूसरा क्वेश्चन नहीं मैं आंसर कर सकता ना, एक वक्त में एक क्वेश्चन आंसर होता है। बताएं क्या क्वेश्चन है आपका। हाँ जी, डॉट प्रोडक्ट के साथ भी बता दें, किसी ने सही पूछा है। डॉट प्रोडक्ट के साथ आप लोगों ने पैरेलल कंपोनेंट देखना होता है, डॉट प्रोडक्ट के साथ आपने पैरेलल कंपोनेंट देखना होता है। तो अगर हम यही तरह का वेक्टर लें, एक वेक्टर ये ए ले लें, एक वेक्टर ये बी ले लें, और यह हमारा एंगल बना हुआ है थीटा, तो बी को अगर मैं उसके कंपोनेंट्स में डिस्पर्स करूं तो एक कंपोनेंट ये बनेगा, एक कंपोनेंट ये, तो थीटा के ऑपोजिट बी साइन थीटा और थीटा के साथ बी कोस थीटा।
तो डॉट प्रोडक्ट में आपने देखना होता है ए डॉट बी में जिस भी वेक्टर को आप कंपोनेंट्स में डिवाइड करें उसका पैरेलल कंपोनेंट, तो यहाँ पर A into B cos theta निकल आएगा, तो यहाँ पर A B cos theta answer बन जाएगा। अब इसी तरह की अगर हम लोग एक और डायग्राम लें कि ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है और एंगल आपको ये वाला गिवन है, ये वेक्टर का एंगल गिवन है। अब मैं अगर बी को कंपोनेंट्स में डिवाइड करूँ तो एक कंपोनेंट ये बनेगा, एक कंपोनेंट ये। थीटा के ऑपोजिट बी साइन थीटा होगा और थीटा के साथ बी कॉस थीटा होगा। तो अगर आप देखें हमने डॉट प्रोडक्ट लेना है तो डॉट प्रोडक्ट में मैंने आपको बताया कि आपने जिस भी वेक्टर को कंपोनेंट में डिवाइड करें उसका पैरेलल कंपोनेंट लेना है। तो यहाँ पर ए और ए के पैरेलल कौन सा कंपोनेंट बन रहा है बी का, बी साइन थीटा, तो यहाँ पर बी साइन थीटा निकल आएगा। तो क्रॉस प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट में जरूरी नहीं है कि कोस जिसमें आपने पढ़ा हुआ है वो कोस ही है, जिसमें साइन पढ़ा हुआ है उसमें साइन ही है, ये चेंज करते रहते हैं। क्रॉस प्रोडक्ट में आपने दूसरे वेक्टर का परपेंडिकुलर कंपोनेंट देखना होता है ऑन द फर्स्ट वेक्टर, और डॉट प्रोडक्ट में आपने दूसरे वेक्टर का पैरेलल कंपोनेंट देखना होता है ऑन द फर्स्ट वेक्टर।